प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा छः हिंदी व्याकरण में स्वर संधि का तीसरा भेद वृद्धि संधि के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले बच्चों, स्वर संधि के दो भेद हम पढ़ चुके हैं। पहला भेद क्या था? दीर्घ संधि। दूसरा गुण संधि। तीसरा है वृद्धि संधि। ये भेद बच्चों हमें सीरीज में याद होने जरूरी हैं, तभी हम इनके नियमों को समझ सकते हैं। चौथा भेद यण संधि और पांचवा भेद क्या है? अयादि संधि। तो इस तरह से बच्चों स्वर संधि के पांच भेद हैं। पहले भेद में बच्चों दीर्घ संधि में क्या था कि ए वर्ग के बाद ए वर्ग का स्वर आता है तो दोनों के मिलाने से दीर्घ स्वर आ बनता है। ए वर्ग के बाद ए वर्ग आता है, दोनों को मिलाने से बड़ी ई यानी कि दीर्घ ई बनती है। उ वर्ग के बाद उ वर्ग आने से दोनों को मिलाकर बड़ा उ यानी दीर्घ उ बनता है। तो इसलिए बच्चों पहले भेद का नाम दीर्घ संधि रखा गया। देख सकते हैं कि समान स्वर में समान स्वर मिल रहा है। और इसके बाद दूसरे भेद में क्या था बच्चों? गुण संधि। गुण संधि में क्या है कि ए वर्ग में समान वर्ग ना मिलाकर ए वर्ग में किसको मिलाया गया था? ए या आ, ये दोनों ही ए वर्ग के स्वर हैं। इसके बाद ई वर्ग आने पर दोनों को मिलाकर क्या बन जाता है? ए बन जाता है। ए वर्ग में उ वर्ग को मिलाने पर क्या बनता है? ओ बन जाता है। ए वर्ग में री को मिलाने से क्या बनता है? अर बन जाता है। ये गुण संधि के नियम हैं बच्चों। अब इसके बाद वृद्धि संधि में क्या है कि ए आ के बाद ए ऐ आ जाए। अगर आपको ये स्वर सीरीज में याद हैं तो आप इन नियमों को भी समझ सकते हैं। स्वर ए आ ए ई उ ऊ री ए ऐ। तो री के बाद क्या आ गया बच्चों? ए ऐ। इसके बाद ओ औ, तो आज हम वृद्धि संधि के नियमों को समझ लेते हैं। वृद्धि संधि में क्या है बच्चों? ए आ के बाद ए ऐ आए, तो दोनों के स्थान पर अय बनता है। कहने का मतलब क्या है कि पहले शब्द का पहले शब्द का अंतिम अक्षर ए या आ हो और दूसरे शब्द का पहला अक्षर ए या अय हो, तो दोनों को मिलाकर क्या हो जाता है? अय की मात्रा बनेगी। इस तरह से अय की दो मात्राएं लगती हैं। जैसे उदाहरण क्या है? एक प्लस एक, एक, कै में क्या शामिल है? ए, और दूसरा शब्द भी एक, एक का पहला अक्षर क्या है? ए, तो दोनों को मिलाकर एक एक, बीच वाला जो अक्षर के, कै पे ऊपर क्या लगा हुआ है? ए की मात्रा। इसका दूसरा नियम है बच्चों, दो ही नियम है इसके कि ए वर्ग में ओ या औ शामिल किया जाए तब क्या बनेगा? औ बन जाता है। औ की मात्रा किस तरह से? एक लाइन और उसके ऊपर दो मात्राएं। तो इस तरह से बच्चों वृद्धि संधि के ये दो नियम हैं। तो औ तक होते हैं हमारे स्वर। औ के उदाहरण हैं बच्चों ये कि ए आ के बाद ओ औ आ जाए तो औ बनेगा। जैसे जल प्लस ओज, जलोज। लय पे देख सकते हैं किसकी मात्रा है? औ की मात्रा। इस तरह से मात्रा लगाई गई है कि ए में ओ शामिल करें या आ में ओ शामिल करें तो औ बनेगा, यानी वृद्धि हो गई है। ए में और ऐ में वृद्धि होकर जो वृद्धि वाला स्वर है वही बनता है। तो इसीलिए बच्चों इसे वृद्धि संधि कहा गया है। तो आज आपको वृद्धि संधि के सभी उदाहरण, ये सभी उदाहरण याद कर लेने हैं और इन नियमों को अच्छे से समझ लेना है। नेक्स्ट टाइम हम करेंगे नंबर चार भेद यण संधि। पिछला भी रिवाइज करना, पीछे के जो स्वर संधि के भेद हैं उनके उदाहरण भी आपको याद करने हैं। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।